पाकिस्तानी मीडिया डेफिनेटली एक नमूना है वहां से फिर नई ख़वर आई है पाकिस्तान के पूर्व IASI चीफ असद दुरानी पर रौ एजेंट होने के आरोप लग गए है और ये ख़वर पाकिस्तानी मीडिया बोल रही है दोस्तो आप ये वीडियो देखके डेफ लगिकल स्ट्राइक बरदास करना चाहिए उसका कोई जवाब नहीं देना चाहिए तो चलिए दोस्तों पहले ये वीडियो देखते हैं फिर वीडियो देखने के बाद इस वीडियो पर करते हैं बात आपसे रिक्वेस्ट रहीगी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वी कभी ऐसा भी होता है कि एक आदमी शिरी के जर्म हो खुद उन्होंने सुप्रिम कोर्ट में जाके माना कि मैंने पैसे तक्रीम किये थै भाई ये तरीका नहीं होता ये इसको कहते हैं गैलरी प्ले करना दाद औ तहसीन वसूल करने के लिए अब आप दूसरी आद पर चले ग करता है एक तो एसास जर्म का शिकार है और एक ही है कि खुद को नीट अंड कलीन थाबत करके दाद वसूल करना चाहते हैं मैं तो बड़ा बहादर हूं सठ्याना इसी को कहते हैं जरूरी नहीं साट बर इसकी अमर में आदमी के इसाफ़ जवाब दे जाएं महातिर मुहम्म के चीए रा के साफ़क चीए से मिलके किताब लिगता ये कितनी ञजीब BER और नेपाल वगरा में उससे मिलता है जाके और ये कहता है बी बी सी में भी वाल वने ये hareक है मगर बाहराल इसके पहले वो ये कह चुके हैं कि एक च्छोटी मोटी सर्ज alkal स्ट्राइक결 करें इं और आप को छोटे श्राइक करेंगे, फिर बड़ी करेंगे, फिर उससे बड़ी करेंगे, और आप खामोश रहें, इसका क्या मतलब है? सीधी सी बात ये है कि वो अपने जर्म तस्लीम करें और इसके बात कहें कि हाँ ये खलती होई है फिर वो कहते हैं जी वो गरीब बात कहते हैं कि मैं नहीं मानता कि उसामा बिलादन की वहां मवजूदगी का पता नहीं था पता नहीं ये आदमी जैनल कैसे बन गया था मैं तो हैरान हूँ या ये खाम भी खैर बनी गया था और तीन साल बर करार रहे हैं ये वो अल्ला के बंदे उन्होंने रखना होता वो एक कंपाउंड में रखते हैं उसामा को कोई खंदक ना बनाते कोई भागने करास्ता ना बनाते कोई उसकी इफादत का बंदबस्त ना करते वो हेलिकाप्टर गराना कौन सा मुश्किल होता है और पूरे खानदान को महां रखते इतना बड़ा कंपाउंड बनाते उसको एक से दूसरी जिवा मुन्तकल नहीं कर सकते थे, खंदक नहीं बना सकते थे, कोई फादत का बंदबस नहीं कर सकते थे और जीव और गरीब आज़े, एक है अलता वसायन बावजूद इसके के बरतानवी महरा था, इंडियन महरा तो तो वो था ये बरतानवी महरा भी था, उसने इतना बड़ा जुर्म किया और पुलीस उसके घर में गई, मगर उसके खिलाब कोई कारवाई नहीं नफचे थी ना नाम, वो है नवाज शरीफ साब का, उस नाम के उपर वो क्यों खामोश रहे, एक ब्रिक से वापिस आके जानूंगे हमारे साथ रही है वल्कम बैक, असद्ध दुरानी साब में जो इंटर्वियू दिया है, उससे मुतालिक बाद चल रही थे आरुन सब आप जिकर तो कर रहे थे, उनके जहनी तोजन के हवाले से भी आपने बहुत सारी बातें की उन्होंने बहुत सारी हुकूमतों के उपर बातें की, माजी की हुकूमतों की, फार्च के हवाले से उन्होंने बड़ी खास तोर पे बातें की नवाज शरीफ के नाम पर वो खामोश क्यों रहे, उनका कोई खास जिकर नहीं उन्होंने किया जाहर है इस पे तबस्र की क्या दरूरत है नवाज जरीव के मामले में वो इसलिए खामोश रहे उसको जरा याद सादक काले बाक्या से जोड़ के देखें याद सादक ने जिन्दगी भर उंची आवाज में शायद है किसी से गुफ्तगू की हो शायद अभी को रिसक लिया हो और वो पारलिमेंट में घड़े होके ये फरमाया उन्होंने इर्शाद फरमाया कि हमारी क्यादत की टाम ये काम पर नहीं देखेंगे और इशारा किया च इनकिन मुलकों में शाम में हर जगा इसने कंट्रोल की ये वार राडन डार्मी है इसके सरवरा जो है फिर वो मुकर गया फिर उन्हें का नहीं मेरी तो कैदत से मुराद थी वजीर खारिशा से मुराद थी फलान से मुराद थी और जो वो एक साल से डिप्रेशन का शिकार दो साल से पिछले साल फैबरी में हुआता ना उनको जेशन मनाने का मौका दिया ठीक है ना एक है एजंडा यहां लोगों का इकतदार की जंग का एक एजंडा मुलक से बार भी होता है देखिए हुसेन अकानी या आईशा सिदीका जैसे लोग यह बहुत चोटे चोटे चो हम तरी के मारे हुए होते हैं कहीं से थपकी मिली कोई अच्छी जाब किसी यूनिवरिस्टी में मिल गई किसी अमरीकी बरतानवी होदेदार ने मुला लिया तो बस इसी पे वो उनकी अना के तसकीन हो गई और गलत फहम यह भी हैं बहुत लेकिन आईशा सावक चीफ यह ब पालिस ही नहीं है जंग की बरना सेंकड़ों लाशें उन्हें उठाएं किंट्राउल लाइन पे इसके बावजूद कि दोनों तरफ किश्मीरी मुसल्मान आबाद हैं मारे बाई हैं तो हम कुछ ज्यादा खत्रा मूल नहीं ले सकते और सफैज जंडल अहरा के उले गए ले बड़ा बादर जर्नल था वो जिसने इतला उसे दी थी उसने और भी बहुत से कारणा में इंजाम दिये अभी चुक्के वहाज में हैं तो मुनासब नहीं होता नाम लेना जब रिटायर हो जाएं तो मैं उनके बारे में लिखूंगा आपको बताऊंगा क्या-क्या-क्या- ऐसा कुछ काम पाकिस्तान मीडिया ही कर सकती है यहाँ पर वीडियो होता है खत्मा आप यहाँ से वीडियो छोड़ कर जा सकते हैं दोस्तो पाकिस्तानी मीडिया ने असद दुरानी जो पाकिस्तान के पूर्व आईएसाई चीफ रह चुके है और इन्होंने भारत के पूर बर्दास करना चाहिए, इन्होंने ऐसा कुछ बोला है तो दोस्तों मुझे ये समझ में नहीं आ रहे कि इन्होंने ऐसा कुछ बोला कियों है इसके पीछे कि हैं का लॉज्टिक ये है कि भारत पर जो terrorism होते हैं मतल Cats पाकिस्टतन के दौरा भेजे जाते हैं आपको पता है भारत पाकिस्तान का जो जम्मू कस्मीर वाडर है अगर इंडिन आर्मी के लोग तो उन्हें पाकिस्तान को भरदास करना चाहिए इसके पीछे लॉजिक नमबर टू ये हो सकता है कोई भी लॉजिक हो लेकिन ये ISI के पूर्व रॉज चीफ ने बोला है बात बड़ी है तो इसके पीछे डेफिनिटली पाकिस्तान मीडिया का एक रियक्शन आना था और ऐसा कुछ रियक्शन आना था कि उन्हें रॉज एजेंट डिकलियर होना ही था इस बात के बाद तो दोस्तो पाकिस्तान के जो पूर्व ISI चीफ है उन्होंने ये जो बात बोली है इसके पीछे क्या लॉजिक है प्लीस कमेंट बॉक्स में शेर करें और बात रही हारुन रसीद की तो हारुन रसीद एक पाकिस्तान का आप जानते है आर्मी का आदमी है इम्रान खान की चाटता है नवासरीब को ये जब गवर्मेंट में नहीं थे इमरान कान तब भी गाली देता था आज भी गाली देता उनके साब से नवासरीब गद्दार है समझ रहे हैं आप ये किस तरीगे का पत्रकार है और ये भाड कोर इसलामिस्ट है और बहुत बड़ा हिंदू कटर बिरोधी है इसके ट्वीट में आपने एक इसनिक बाद ट्व आप 16 गिराए था और उसका जो मिक अविन्दन जो थे उनका जो मिक मिक आई थिंग मिक बिमान था जो मुझे यान यारा मिक क्या था जो वहां पर क्रैस हो गया था उसके बाद ही उनका ऐसा कुछ ट्वीट आए था तो आप समझ सकते हैं किस मान सकता का पत्रकार है दोस्त चालों सब्स्राइब पर वीडियो को लाइक करें देख नमाल जोस्त करें